वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। ये क्लास है देखिए हमारी सुपर फास्ट रिवीजन की करंट अफेयर की, ठीक है। ये बाइलिंगुअल रहने वाली है। अब हम जो इम्पोर्टेंट Current Affairs हैं उनको बहुत सुपर फास्ट तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। और इसको अगर आप देखिए पढ़ लेते हो तो फिर आपको ज़्यादातर जो है आपका करंट आपका रिवाइज हो जाएगा। ये एक तरीके के रिवीजन क्लास है, याद रखिएगा। अगर आपने पहले करंट अफेयर पढ़ रखा है तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा, और नहीं भी पढ़ रखा है मान लीजिए तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इनके माध्यम से आप अपना रिवीजन और इनको तैयार भी कर सकते हो, ठीक है। मैं डायरेक्टली इनके आंसर करूँगा क्योंकि जो है हमें बहुत तेज़ी से इसको जो है पढ़ना है। तो ये सुपर फास्ट रिवीजन क्लास रहेगी। सुपर फास्ट क्लास में जो है आपको कंप्लीट रिवीजन करा दिया जाएगा करंट अफेयर का, ठीक है। तो ये अक्टूबर मंथ का है, तो जल्दी से इसको जो है यहाँ पर जो है सवालों को देखते हैं, समझते हैं और इनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और दूसरा जो भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इनको आप कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा जिन्हें मैं बताऊं, क्योंकि उनके आने के चांस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे एग्जाम में। ओके, तो चलिए जल्दी से देखते हैं यहाँ पे question number first, directly answer करेंगे। हाल ही में किस राज्य में एक नई डैम सेल फ्लाई प्रजाति, ये या हाँ ये नई डैम डैम सेल फ्लाई प्रजाति जिसका नाम है आर्मगेडन रीटेल, इसकी खोज की गई है, ठीक है। तो डायरेक्टली आंसर करेंगे। ये नीचे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है तो बाइलिंगुअल रहेगी ये क्लास, कोई दिक्कत नहीं है, आप इंग्लिश में भी देख सकते हो। फिलहाल जो उसका करेक्ट आंसर है वो है केरला, आप यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन डी, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पाँच अक्टूबर 2023 को किस देश की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित एल्टो जीरो आसियान शिखर सम्मेलन में भारतीय नवीकरण ऊर्जा विकास एजेंसी एडा मंडप का उद्घाटन किया गया? आंसर है मलेशिया, ऑप्शन सी। नीचे इंग्लिश में भी है, आप चाहें तो इसको पॉज करके देख सकते हो, पढ़ सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए यहाँ पे, सातवीं भारत ईयू साइबर वार्ता कहाँ आयोजित की गई? ब्रुसेल्स में, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन ए। हाल ही में किस देश की मानवाधिकार कार्यकर्ता नरगिस मोहम्मदी को नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो नरगिस मोहम्मदी जो है ये इनको नोबेल शांति पुरस्कार मिला है और ये ईरान की है, याद रखना, ऑप्शन बी। हाल ही में जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में योगदान के लिए किस भारतीय मूल स्पिनोंजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किसको भारतीय मूल की स्पिनोंजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये है डॉक्टर जोयिता गुप्ता, ऑप्शन बी, ठीक है। Question number five. Question number six देखिए डायरेक्टली, 30 सितंबर 2023 को सीमा सड़क संगठन के 28वें महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया? यहाँ पर इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के डीजी कौन बन गए हैं? Director general Raghu Srinivasan. Option A is correct. Question number seven देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नौकरियों में महिलाओं को 35% आरक्षण देने की घोषणा की है? स्टेट है एमपी, याद रखना। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, हाल ही में हिंसेन ने किसे भा, किस भारतीय क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो सही जवाब है Ravindra Jadeja, sir Jadeja. Asia Pacific screen award 2023 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में नामित किया गया है किसको? ऑप्शन सी रीमा दास को। देखो जरा, हाल ही में खबरों में रही दक्षिण लनहोक झील किस केंद्र शासित प्रदेश में है? लहोनक। लहोनक झील कहाँ पर सिचुएटेड है? ऑप्शन है सिक्किम। सही जवाब है सिक्किम। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, भाला फेंक प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? गोल्ड जीता है, याद रखना एशियन गेम्स में। किस थीम के साथ शिक्षक दिवस 2023 मनाया गया? विश्व शिक्षक दिवस। ठीक है, थीम क्या है इसकी? थीम भी देख लो। The teacher we need for the education we want the global imperative to reverse the teacher shortage. ये थीम है इसकी और ये मनाया गया है पाँच अक्टूबर को, याद रखना। तो पाँच अक्टूबर को जो विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया है उसकी थीम है ये। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, 2030 की फीफा मेजबानी कौन सा देश करेगा? स्पेन, पुर्तगाल और मोरक्को तीनों एक साथ करेंगे, ऑप्शन ए। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो स्पेन, मोरक्को और पुर्तगाल को 2030 फीफा कप की मेजबानी सौंपी गई है, जबकि उरुग्वे, अर्जेंटीना और पराग्वे टूर्नामेंट के उद्घाटन मैच की मेजबानी करेंगे। फीफा विश्व कप की मेजबानी का अधिकार पहली बार तीन महाद्वीपों के छह देश को सौंपा गया है, ऐसा पहली बार हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। 2023 में मोरक्को, स्पेन और पुर्तगाल एक साथ फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, स्टार्टअप स्लाइस का विलय, फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस का विलय किस बैंक के साथ किया गया है? स्लाइस का, तो इसका जो विलय किया गया है ये नॉर्थ ईस्ट फाइनेंस बैंक के साथ किया गया है। North east small finance bank के साथ विलय हो गया है फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस का।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, विश्व सेरेब्रल पॉलिसी दिवस किस दिन मनाया जाता है? छह अक्टूबर को मनाया जाता है। कृष्णा जल विवाद किन राज्यों के बीच में है? कृष्णा वाटर डिस्प्यूट तो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच है, याद रखिएगा। आगे देखो, हाल ही में किस राज्य ने सम्मक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी है? किस राज्य में? तो सम्मक्का सरक्का सेंट्रल यूनिवर्सिटी ये ट्राइबल होगी, ये ट्राइबल यूनिवर्सिटी होगी, ये बन रही है तेलंगाना में। उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना किस राज्य की सिंचाई सुविधा, मतलब किस राज्य को सिंचाई सुविधा प्राप्त होगी इससे? तो बिहार और झारखंड दोनों को ही होगी, याद रखना, उपरोक्त दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। उन्नीस देखिए, भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस बोर्ड के गठन को अधिसूचित किया है? तो नेशनल टर्मरिक बोर्ड यानी राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन को सरकार ने मंजूरी दे दी है। बीस देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हाल ही में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना फंड ने कितने मिलियन डॉलर का भारत जापान फंड लॉन्च करने के लिए Japan bank for international cooperative मतलब कॉपरेशन के साथ साझेदारी की है? ठीक है, recently national investment and re मतलब infrastructure fund has partnered with Japan Bank for International Corporation to launch Indian Japan fund worth how many million dollars? तो करेक्ट आंसर है इसका 600 मिलियन डॉलर। 28 नवंबर से 1 दिसंबर तक देहरादून में आयोजित होने वाले छठवें विश्व आपदा प्रबंधन सम्मेलन का ब्रांड एम्बेसडर किसको नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है अमिताभ बच्चन को, याद रखना। 22 अक्टूबर 2023 में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना लॉन्च की है? तो मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना लॉन्च करने वाला स्टेट है हिमाचल। अक्टूबर 2023 में केंद्र सरकार ने Jammu Kashmir democratic freedom party को कितने साल के लिए गैरकानूनी घोषित कर दिया है? पाँच साल के लिए। जे के डी एफ पी यानी Jammu Kashmir democratic freedom party, तो इसको सरकार ने बैन कर दिया अगले पाँच साल के लिए। हाल ही में जियो मार्ट ने किस क्रिकेटर को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये बनाया है एम एस धोनी को, याद रखना। ठीक, यहाँ पर इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप इंग्लिश में देख सकते हो इसको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखेंगे। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के किस उत्पाद को जीआई टैग प्राप्त हुआ है अरुणाचल प्रदेश के? तो याक चुरपी, याक चुरपी को भी हुआ है, खामती चावल को भी हुआ है और तांगसा वस्त्र को भी हुआ है, इन सभी को हुआ है, याद रखना।
छब्बीस देखिए, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले hi tech sports training centre का उद्घाटन किया है? कहाँ पर किया है? ग्वालियर में किया, याद रखना। देश का पहला hi tech sport training centre दिव्यांगों के लिए, ठीक है, याद रखना। अक्टूबर 2023 में जारी अमेरिकी बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स की एनुअल अरबपतियों की रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन है? तो वो है बर्नार्ड अर्नोल्ट, याद रखना। 28 देखिए, हाल ही में कौन सा देश लगातार तीसरी बार Asia Pacific Institute for Broadcasting Development का अध्यक्ष चुना गया है? जवाब है इसका भारत। हाल ही में उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया है? तो प्रतापगढ़ का नाम बदल के अब हो गया है माँ बेला देवी धाम। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, यूपी का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिलीप नोंग मैथम को उनकी पुस्तक इबेम्मा अमासुंग नागाबेम्मा के लिए किस भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? सही जवाब मणिपुर भाषा में। तेरह से चौदह अक्टूबर 2023 तक नौवां जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? सही जवाब नई दिल्ली में। दुनिया की सबसे लंबी दुई लेन सुरंग सेला सुरंग का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो अगर आपको ये पता है सेला पास किधर है तो फिर आप इसका आंसर कर लोगे, सेला पास अरुणाचल में। हाल ही में किसे 2023 के लिए Tata literature life live life time achievement award से सम्मानित किया गया है? सही जवाब है सी एस लक्ष्मी। हाल ही में 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किस देश के लेखक जॉन फांसे को दिया गया है? तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो मिला है ये मिला है नॉर्वे के जॉन फांसे को, याद रखना। सात से आठ अक्टूबर 2023 तक नींव लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो नींव लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है बेंगलुरु में, याद रखिएगा। बारह से चौदह अक्टूबर 2023 तक पचासवां भारत अंतर्राष्ट्रीय निट मेला कहाँ आयोजित लगे, कहाँ आयोजित होगा? ये तमिलनाडु में आयोजित होगा निट मेला। भारतीय तीरंदाज ज्योति सुरेखा वेन्नम और ओजस प्रवीण देवताले ने एशियन गेम्स 2023 में तीरंदाजी में क्रमशः पुरुष और महिला व्यक्तिगत में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है इन दोनों ने। थर्ड एट देखिए, अक्टूबर 2023 में आरबीआई ने किसे नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? मुनीश कपूर को। ये है द न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ठीक है, जिनको अपॉइंट किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। अक्टूबर 2023 में देहरादून में चौथे ई एम आर एस राष्ट्रीय सांस्कृतिक और साहित्यिक उत्सव का उद्घाटन किसने किया? अर्जुन मुंडा ने। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 40, हाल ही में किस राज्य सरकार ने धान की किस्म पूसा 44 की खेती पर अगले साल से प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? पंजाब ने। तो पंजाब ने धान की जो जो किस्म है, एक नई वैरायटी थी, मतलब एक वैरायटी थी जिसका नाम था पूसा 44, इसको बैन कर दिया अपने यहाँ से, ठीक, पंजाब ने। अक्टूबर 2023 से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर से विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान का शुभारंभ किया है? गोरखपुर से किया है, ठीक है। संचारी रोग क्या होते हैं? जैसे कि आपका होता है, जैसे अगर आप जाओगे तो जो यूपी का जो नॉर्थ वाला इलाका है जिसे हम तराई कहते हैं, वहाँ पे कुछ विशेष रोग फैलते हैं, जैसे इंसेफेलाइटिस फैलता है, है ना, जिसे हम कहते हैं जापानी बुखार। तो ये संचारी रोग है, मच्छरों के काटने से हो जाता है। तो इन्हीं पर जो है नियंत्रण करने की बात है ये। आगे देखो, हाल ही में चर्चा में रही टोटो जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? तो टोटो जनजाति मिलेगी आपको वेस्ट बंगाल में, याद रखना इंपॉर्टेंट है टोटो। आगे देखो, 19वें एशियन गेम्स में भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने एशियन गेम्स में गोल्ड जीता है। 44 देखिए, हाल ही में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 3 और नए जिले बनाने की घोषणा की है। इसके साथ ही राजस्थान में कुल कितने जिले हो जाएंगे? 53। IAF air power beyond boundaries theme के साथ भारतीय वायुसेना दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? 8 अक्टूबर को। जयपुर में आयोजित सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप 2023-24 में उत्तर प्रदेश के रोहन बिश्नोई ने कौन सा पदक जीता है? तो रोहन बिश्नोई ने जयपुर में जो सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप हुई थी उसमें सिल्वर मेडल जीता है, ध्यान रखना। हाल ही में शोधकर्ताओं ने किस राज्य की मिलक नदी में मछली की एक नई प्रजाति बादिस लिमाकुमी की खोज की है? नीचे इंग्लिश में भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। करेक्ट आंसर है नागालैंड। आगे देखो, 1 अक्टूबर 2023 को सैन्य नर्सिंग सेवा का स्थापना दिवस मनाया गया। 1 अक्टूबर को कौन सा मनाया गया? 98वां, याद रखना। Option D is correct.
आगे देखो, किस राज्य में स्थित शोर टेम्पल भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है? तो शोर टेम्पल बेसिकली कहाँ पर है ये आपको पता होना चाहिए, तो इसका आंसर है तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, किस राज्य सरकार ने भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारण परियोजना की आधारशिला रखी है? सही जवाब है एमपी। किस राज्य में? तो एमपी में भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारण परियोजना का शिलान्यास रखा गया है। फिफ्टी वन देखिए, अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? देहरादून में। विरासत स्मारक को बढ़ावा देने के लिए उपहारों की दुकानें स्थापित करने की योजना कौन बना रहा है? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग यानी एएसआई जो है विरासत स्मारक को बढ़ावा देने के लिए गिफ्ट शॉप यहाँ पे बनाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर से दिसंबर 2023 के बीच तीन महीने में कितने लाख मोटे अनाज अनाश्री की खरीद का लक्ष्य रखा है? करेक्ट आंसर है 5.82 लाख मीट्रिक टन। इतना जो है हम लोग मोटा अनाज खरीदेंगे। आगे देखिए, जीएसटी परिषद ने ब्रांडेड, प्रीपैक्ड और लेबल वाले बाजरा आधारित आटे पर जीएसटी को 18% से घटाकर कितने परसेंट कर दिया है? 5%। क्योंकि ये श्री अन्न के अंतर्गत आ गया है बाजरा, तो फिर इसको हमें प्रमोट करना है, और प्रमोट करना है तो सस्ता करना पड़ेगा, तभी तो लोग खरीदेंगे। अभी आप ज़्यादा जीएसटी ठोंक दोगे तो कौन खरीदेगा फिर। 55 देखिए, बिहार के बाद किस राज्य सरकार ने जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की है? Option C Rajasthan. तो बिहार करा चुका है, अब राजस्थान कराएगा। किस देश की कंपनी पीएलडी स्पेस ने अपना दोबारा इस्तेमाल होने योग्य रॉकेट म्यूरा फर्स्ट को लॉन्च किया है? रीयूज्ड ये जो है रॉकेट होगा, मतलब रीयूजेबल होगा, आप इसको दोबारा यूज़ कर पाओगे। और ये कंपनी है स्पेन की, ध्यान रखना, ठीक है, पीएलडी स्पेस। आगे देखिए, एशियन गेम्स 2023 में भारतीय महिला कबड्डी टीम ने कौन सा पदक जीता है? गोल्ड। हाल ही में किस देश ने परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पहली क्रूज मिसाइल ब्यूरवेस्टनिक का सफल परीक्षण किया है? ब्यूरवेस्टनिक जो है किस देश की मिसाइल है बेसिकली, जो परमाणु ऊर्जा से चलेगी, एक प्रकार से एटॉमिक एनर्जी से चलेगी। एटॉमिक मिसाइल नहीं होगी बट चलेगी एटॉमिक एनर्जी से। तो रशिया ने ये कारनामा करके दिखाया है, याद रखना। आगे देखिए अगला क्वेश्चन 59, देखिए 10 अक्टूबर 2023 से भारत नागपट्टिनम तमिलनाडु से किस देश की नौका सेवा शुरू करेगा? ये आपको बताना है। सही जवाब है इसका श्रीलंका, ऑप्शन सी। 60 देखिए, विश्व कपास दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही जवाब है 7 अक्टूबर। 61 देखिए, 2023 में आयोजित होने वाले राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? सही जवाब है अयोध्या। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, पेपर में आ सकता है। किस वेब सीरीज ने 28वें बुसान फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ एशियाई टीवी सीरीज का अवार्ड जीता? सही जवाब है स्कूप। आप लोगों ने देखी है तो कमेंट करके बताना। हांगझोउ एशियन गेम्स 2023 के समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन रहे? Option A P R Sreejesh. आगे देखिए 64, सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला कौन बन गया है? बरेली। हर जगह स्मार्ट बोर्ड होंगे सरकारी स्कूलों में, और ऐसा करने वाला पहला जिला कौन सा है? बरेली है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 65, जासूसी सैटेलाइट याओगन 33 ये किस देश ने लॉन्च किया है? चाइना ने, ऑप्शन डी। 8 अक्टूबर 2023 को वार्षिक वायुसेना दिवस परेड कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शन बी करेक्ट है इसका, प्रयागराज। हाल ही में थिरके स्कूलिल अभियान किस राज्य में शुरू किया गया? थिरके स्कूलिल कैंपेन इसको किस स्टेट ने लॉन्च किया है? Option C is correct, Kerala. हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू की है? तो लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू करने वाला स्टेट है असम। 69 देखिए, राष्ट्रीय दिव्यांग टीवी मतलब राष्ट्रीय दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 इसको किस टीम ने जीत लिया है? जम्मू कश्मीर ने जीत लिया है राष्ट्रीय दिव्यांग T twenty cricket championship. Question number 17 देखिए, 70 एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? टोटल इसका आंसर है 107, 107। आप मुझे जो है कमेंट करके बताइए कि इसमें गोल्ड कितने हैं, सिल्वर कितने हैं और ब्रॉन्ज कितने हैं, ये आप लोग मुझे ज़रा कमेंट करके बताओ।
ठीक, चलिए मैं ही बता देता हूँ। तो टोटल जीते हैं 107, 107 में 28 हैं गोल्ड, 38 हैं सिल्वर और 41 हैं ब्रॉन्ज। तो 28 हैं गोल्ड, 38 हैं सिल्वर और 41 है ब्रॉन्ज। टोटल है 107, याद रखना। हाल ही में वर्ष 2022 के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान से किसको सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान तो ये मिला है धर्मेंद्र को, याद रखना। टुगेदर फॉर ट्रस्ट, ठीक है, आ, ये एक कैंपेन चला है, together for trust collaborating for a safe and connected future theme के साथ विश्व डाक दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? 9 अक्टूबर को। कौन सा शहर उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर होगा? अयोध्या। अयोध्या में ही है वाल्मीकि एयरपोर्ट, याद रखना। 11 अक्टूबर 2023 को हिंद महासागर रिम एसोसिएशन की 23वीं मंत्रिपरिषद बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही जवाब है श्रीलंका। तो कोलंबो, कोलंबो में होने वाली 23वीं मंत्रिपरिषद की बैठक में श्रीलंका 2023 से 2025 की अवधि के लिए आई ओ आर ए की अध्यक्षता हासिल करेगा। मुख्यमंत्री नाश्ता योजना किस स्टेट ने लॉन्च की है? तो भैया नाश्ता योजना लॉन्च करने वाला स्टेट है तेलंगाना, स्कूली बच्चों के लिए। ठीक है, बेसिकली नाश्ता मिलेगा स्कूल में और क्या। एक पुस्तक है जिसका नाम है the book of life my dance with Buddha for success, इसके राइटर कौन है? तो the book of life my dance with Buddha for success, इसके राइटर हैं विवेक अग्निहोत्री। ये वही हैं जिन्होंने अभी कुछ दिन पहले जो है कश्मीर फाइल्स करके मूवी निकाली थी, वही है। भारत किस दिन national current good manufacturing practice day मनाएगा? 10 अक्टूबर को, national current good manufacturing practice day. हाल ही में एयर इंडिया ने किस शहर में अपनी तरह का पहला इंजीनियरिंग मेगा वेयरहाउस स्थापित किया है? न्यू दिल्ली में। हाल ही में ग्रीन वॉशिंग से निपटने के लिए दुनिया के पहले ग्रीन बॉन्ड मानकों को मंजूरी किसके द्वारा दी गई है? तो ग्रीन बॉन्ड मानकों को मंजूरी दी गई है यूरोपियन यूनियन के द्वारा। ठीक है, ग्रीन वॉशिंग से निपटने के लिए। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए साथियों, टोटल 100 सवाल देखेंगे आज हम। अक्टूबर 2023 में Pacific Asia travel association travel mart 2023 के 46वें संस्करण की मेजबानी किस देश ने की? सही जवाब है भारत।
81 देखिए, किस राज्य सरकार ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव का दर्जा दे दिया है अभी रिसेंटली? सही जवाब है उत्तर प्रदेश। तो यूपी ने गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव का दर्जा दे दिया है। आगे देखो, अनुसूचित जाति के छात्रों के लिए किस मंत्रालय ने लक्षित क्षेत्रों में उच्च विद्यालयों में आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ इसको लॉन्च कर दिया है? तो ये जो करने वाला डिपार्टमेंट है वो है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर 83 देखिए, 9 से 13 अक्टूबर तक आयोजित जलवायु परिवर्तन और परमाणु ऊर्जा पर 2023 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है? ऑप्शन ए है यूएई, ऑप्शन बी है UK, option C USA, option D France. Correct answer है UAE, option A. Pro kabaddi league के सीजन 10 के लिए रिकॉर्ड सबसे महँगे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो वो है पवन सहरावत। इनको सबसे महँगे में खरीदा गया है प्रो कबड्डी लीग के लिए। 85 देखिए, किस देश की क्लॉडिया ग्लोडिन को अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? तो क्लॉडिया गोल्डिन किस देश की हैं? तो देखो ध्यान रखना यूएसए की हैं, अमेरिका की हैं क्लॉडिया ग्लोडिन, और इनको मिला है अर्थशास्त्र का नोबेल, इकोनॉमी में नोबेल। हाल ही में अपनी तरह का पहला एनपीएस वरीयता सूचकांक किसके द्वारा तैयार किया गया है? तो एनपीएस वरीयता सूचकांक को तैयार करने वाला बैंक है एचडीएफसी पेंशन, ध्यान रखना। हाल ही में प्रोजेक्ट उद्भव किसके द्वारा शुरू किया गया है? प्रोजेक्ट उद्भव शुरू किया है इंडियन आर्मी ने, याद रखिएगा। क्या है ये, ये भी देख लो। तो भारतीय सेना ने प्राचीन ज्ञान को अनलॉक करने के इरादे से एक नई परियोजना पर काम शुरू किया है। इसे प्रोजेक्ट उद्भव का नाम दिया गया है। United Service Institute of India इसमें सहयोगी की भूमिका में है। प्रोजेक्ट उद्भव की शुरुआत सैन्य संदर्भों में भारतीय विरासत को खोजने का एक महत्वपूर्ण पहल है, यानी एनिशिएंट इंडिया में आर्मी का क्या रोल था वही सब जानेंगे। 88 देखिए, 88 है 2 से 6 अक्टूबर 2023 तक 27वीं विश्व सड़क कांग्रेस 2023 का आयोजन किस देश में किया गया? तो 27वीं विश्व सड़क कांग्रेस का आयोजन जो है ये किया गया प्राग में, जो कि चेक रिपब्लिक की राजधानी है, ऑप्शन डी। 8 अक्टूबर 2023 को भारत और किस देश ने वैद्युत अंतर संयोजन, हरित स्वच्छ हाइड्रोजन और आपूर्ति श्रृंखला के क्षेत्र में एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, सऊदी अरब। आगे देखो, हाल ही में टेरेंस डेविड का 77 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, ये कौन थे? तो टेरेंस डेविड जो है एक फिल्म प्रोड्यूसर थे, फिल्म निर्माता थे, याद रखना, इनका निधन हो गया।
हाल ही में देश के कैल्विन किप्टम ने दो घंटे और 35 सेकंड के विश्व रिकॉर्ड में 45वीं शिकागो मैराथन को जीत लिया। तो भैया ये जो व्यक्ति हैं कैल्विन किप्टम, ये केन्या के हैं। 92 देखिए, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? 10 अक्टूबर को। 19वें एशियन गेम्स 2023 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? गोल्ड। 94 देखिए, हाल ही में नोकिया ने भारत की पहली सिक्स जी लैब का उद्घाटन किया। मतलब अभी हम लोग तो यार, मैं तो फोर जी यूज़ कर रहा हूँ, फाइव जी भी लॉन्च हो चुका है और अब नोकिया काम करेगा सिक्स जी पर। पता नहीं कितनी हाई स्पीड उसकी होगी, ये जी कहाँ तक जाके रुकेगा या हमारे जी को ही उल्टा कर देगा, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल बेंगलोर में इसका जो है उद्घाटन कर दिया गया है सिक्स जी लैब का। हाल ही में फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास ने ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड किस देश के खिलाफ लॉन्च किया है? तो यार ऑब्वियस बात है, जिस देश के खिलाफ ऑपरेशन चलाएगा वो इजरायली तो होगा, क्योंकि इन्हीं के बीच मारकाट मच रही है। 96 देखिए, अक्टूबर 2023 में केंद्रीय मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में मध्य क्षेत्रीय परिषद की 24वीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो मध्य क्षेत्र की 24वीं बैठक का आयोजन हुआ है उत्तराखंड में। 97 देखिए, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने आंख की बीमारियों से पीड़ित लोगों की मदद के लिए स्पैक्स 2023 की पहल शुरू की है? तो स्पैक्स 2023 की पहल शुरू करने वाला जो संस्था है वो है W H O World Health Organization. 98 देखिए, 9 से 11 अक्टूबर 2023 तक भारतीय सैनिकों द्वारा मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास चक्रवात 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? सही जवाब है गोवा में। 99 देखेंगे, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस शहर में आयोजित 16वीं कृषि विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया? सही जवाब है साथियों कोच्चि, केरल। 16वीं एग्रीकल्चरल साइंस कांग्रेस। और क्वेश्चन नंबर 100 देखिए सीधे से, बयासी करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से तीन सौ पचानवे मीटर मैरोंग सुरंग का निर्माण किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? सही जवाब है इसका साथियों जम्मू एंड कश्मीर। तो ये हमारे 100 क्वेश्चंस पूरे हुए। अभी इसमें कुछ क्वेश्चंस और रह गए हैं जिनको हम कंप्लीट करेंगे और जल्दी ही जो है हम मंथली जो करंट अफेयर है हमारे उनको इसी फॉर्म में सुपर फास्ट तरीके से कवर कर लेंगे। कोई डाउट हो या कोई भी सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ सकते हो। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।